अच्छ साहस सरोकार सराइपाली में फिर हर्ताल पर पहुँझे पंचायत सजीव मांगो को लेकर कर रहे अनिश्चित कालीन हर्ताल सराइपाली में उमीदों का स्कूल उडान मुख बाधिर को दी जा रही मुफ्ट सिक्षा जग्दरपुर में कच्रे को लेकर सडको पर उत्रे भाजपाई चौक चौराहों पर लगा कच्रे का अमबाज प्रदेश भर में आज सचिव साशकी करण की मांग को लेकर धर्णा प्रदर्शन किया जा रहा है तो वही राइगड के बाहर भी भारी संख्या में सचीवों ने एक दिवसे धर्णा प्रदर्शन कर राजसरकार तक अपनी आवाज पहुचाई है तो वही धर्णा स्थल पहुचे सचीवों ने बताया कि वो गाउं की जमीन इस्तर के सभी कारी करते हैं और निश्चेत तोर पर सचीवों के हर्ताल पर चले जाने से ये सभी कारी प्रभावित होंगे बता दे आपको ये जो ये धर्णा चल रहा है साशकी करण को लेकर कहीं समय से साशकी करण की मांग की जा रही है पंचायत सचीव की तरफ से लेकिन सरकार इस पर कोई कदम नहीं उठा रही है साशकी करण की मांग को लेकर धर्णा प्रदर्शन आज भी हो रहा है आपको बता दे लेकिन प्रशासन चुप बैठी हुई है साशकी करण की मांग को लेकर हो रहा है धर्णा प्रदर्शन आपको बता दे प्रशासन इस पर कोई कदम नहीं उठा रहा है इससे पहले भी आपको बता दे कि पंचायत सचेव ये मांग कर चुकी है जगदलपुर में मुगेली की युवा सिक्षक संतोष गुपता नशा मुक्ती का संदेश देने 33 जिलों की साइकल यात्रा पर निकले संतोष गुपता लोगों में नशे की बुराईयों के खिलाफ जागरुक करते हुए 13 मार्च से साइकल यात्रा करते हुए 17 मार्च को जगदल पुर पहुँचे यह संतोष ने लोगों को नशे से दूर रहने की अपील करते हुए नशे से होने वाले नुकसान को बताया पत्रे में निकला हुए से लोगों को मैं नसा मुक्ति महंगाई सेहत अन्य विमारी और स्वास के पती जगरुक करने ही तुझा से पुरी छत्री गड़ में मैं भ्रमण कर रहा हूं लोगों को जगरुक कर रहा हुँ कि वह नसा न करे गाड़ी का अधीक मत प्रयोप करें जिससे परिवां पर दुसान हो रहा है महंगाई बहर रही है और बच्चों में गलत संदेह जा रही है तो हम सैंकल के प्रयोग करके बच्चों को मवाल किला से दूर कर सकते हैं महंगाई से बस सकते हैं स्वास थे तो बहुत अच्छा संदेह है और अच्छा बात भी है और यह लंबी कोशweise 0.2-10 कलि दूरी केलिए other और ने मेशयत अौह व्याइए wow चाहिए अगरण रोज उप्योग नहीं कर तो हफते में दो दिने letra call से बुणुख करें जो जिसे वह स decía हुआ है कि अच्छा máज कम करें चैट-नदाग करें अरो शार्ण प्राइगड में अब यातायात नियमों का उलंगन करना भारी पढ़ने वाला है पता दें कि पुलिस ने एक मोबाइल नमबर जारी किया है जिसमें मोबाइल नमबर में आई शिकायत पर पुलिस त्वरित कारवाई करेगी यदि आप राइगड जिले में किसी भी शेत्र में हो और आपको कोई भी व्यक्ति यातायात नियमों का उलंगन करता दिखाई दे तो आपको उनका फोटो या वीडियो बना कर पुलिस विभाग के मोबाइल नमबर 9479269652 पर वाटसेप कर दे जिसके बाद पुलिस विभाग उस व्यक्ति पर चालानी कारवाई करेगी और आपका नाम भी सामने नहीं आएगा आपको पता दे कि अब यातायात नियमों का उलंगन करने वालों के लिए राइगर्ड पुलिस ने कड़ा बंदोबस्त कर दिया है तो उसी करम में आज यातायात वस्ता को दूस्त करने के लिए एक नया करिके से अपील की गई है और एक टोलफ्री नंबर जारी किया गया है जिसमें कोई भी विक्ति अगर आतायात नीमों को लंगन करते पाया जाता है तो आम जनता भी उसका अगर फोटो और वीडियो ले करके उस नंबर पे सेयर करेंगे तो उस पर विदिवत करवाही की जाएगी राइगर के चकरदर थाना चेत्र में ग्राम महापली में एक यूवक ने जम कर आतंक मचाया और एक मकान में आग लगा दी साथ ही एक बुज़ुर्ग के सिरपर डंडे से हमला कर उसे घायल कर दिया मामले में परिजन थाना पहुँचे और आरोपी के खिलाफ शिकायत दर्च कर आई तो वहीं पुलिस ने मामले में एक आरोपी को गरफतार कर लिया है वहीं उसके अन्य तीन साथी भी फरार हैं कर दो दी गाएत तो मैं आज अचो गर को जा रहा थी ना तो राश्ता है में फीर बोला मेरे को कि तुमक को माना है तुमारे परिबार को पुरा ख़तम करना तुमारे तो मैं गर को निए मैं फीर अपन भ Googled क्या वहां गया बस्तित्रों और इनके तीकार अं प्रदान के ज आज घर में आग लगा दिया है घर में कोई नहीं था है सब बस्तितर अवन डर के मारे भाग आये थे कल की बाग घटना है यह इननला ल्यादा हो है उसके लड़का खेम चरण के साथ गाओं कही भक्त बंदू औराओं का आश्वी दुस्मनी था उसी बात को लेकर खेम चरण पंजीबत की जा रही है जगदलपुर में पंड्री पानी के होकी प्रसिक्षन केंद्र को खेलो इंडिया के लगू प्रसिक्षन केंद्र के रूप में सुकृति मिल गई है बता दें कि इंदिरा प्रियदर्शनी खेल स्टेडियम सित्क्रिणा परिसर और पंड्री पानी म लगू प्रसिक्षन केंद्र के रूप में मानिता प्रदान कर दी गई है जिसको लेकर कलेक्टर चंदन कुमार ने सभी खिलाडियों और खेल प्रेमियों को बधाई दी वहीं जग्दलपूर में विश्विद्याली की समाज कार अध्यन शाला द्वारा कौशल विकास पर आयोजित एक दिवसिये कारिशाला संपन हो गई है जिसको संबोधित करते हुए प्रोफेशर शिवास्तव ने कहा कि एक प्रशिक्सित कारिकर्ता समाज की उत्थान में उत्प्रेरक की भूमिका का निर्वा कुशलता पूर्वक कर सकता है उन्होंने कारिशाला में उपस्तित विध्यारतियों को विज्ञान, तकनीक, इंजीनिरिंग, गणित और आर्टिफीशल इंटेलिजिंस की महत्ता पर प्रकास डालते हुए आगे कहा कि विबिन प्रकार की समाजिक समस्याओं के विज्ञानिक अध्यन में उक्त माध्यम काफी प्रभावशाली साबित हो सकते हैं सूरजपर के चेंद्रा पुलिस चौकी छेतर में कचरे के ढेर में एक नवजाज शिशू मिलने से छेतर में हड़कम मच गया बतादे की करोटे गाओं में खुले मैदान में कचरे के ढेर में ग्रामीरों ने एक नवजाद के रोनी की आवास सुनी जिसके बाद ग्रामीर शिशू को प्राथमिक स्वास के इंद्र में लेकर आए जहां सिशू का इलाज कराया जा रहा है वही पुलिस मामले की जाच में जुट गई है सरगुजा में निरमाना दिन माम महामाया हवाई अड़े में अग्याज चोरों ने स्ट्रीट लाइट को चोरी कर लिया जिसके बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुँची और जाच में जुट गई बता दें कि अभी तक 19 स्ट्रीट लाइट की चोरी होने की संभावना जताई जा रही है सराइपाली में एक विशेश आवासी स्कूल उडान चल रहा है जहां मौक बाधिर और दिव्यांग बच्चों को अच्छे संसकार और अच्छी परवरिश के साथ सिक्षा दी जाती है और इसी से प्रभावित अंतराश्ट्रे महीला दिवस के उपलक्ष में भारती जीवन बीमा के अधिकारियों की टीम विशेश आवासी स्कूल उडान पहुँझी वहां रह रहे दिव्यांग बच्चों से मुलाकात की और उनके बहतर ढंग से परवरिश देने और उनके खयाल रखने के लिए उडान स्कूल की संचालिका उमा शाहु को सम्मानित भी किया सराइपाली में अपनी मांगो को लेकर बैठे पंचायत सचिवों ने अनिश्चित कालीन हर्ताल शुरू कर दी है और दो सो से भी अधिक ग्राम पंचायतों के सचिवों ने अनिश्चित कालीन हर्ताल करते हुए धन्ने पर बैठ गए हैं पंचायत सचिफ संग का कहना है कि पहले भी उन्होंने हर्ताल की थी जिसमें प्रदेश की मुख्य मंत्री और पंचायत मंत्री ने उन्हें आसवाशन दिया था कि जल्द ही साश की करण किया जाएगा लेकिन उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया जिसके बाद मजबूर होकर उन्हें अब अनिश्चित कालीन हर्ताल करने पड़ेगा और तब उनकी मांग पूरी नहीं होगी और लिखित में आसवाशन नहीं मिलता तब तक हर्ताल समाप्त नहीं होगी जांजीर चापा के चापा थाना शेत्र में बैरियर चौक से हस्तेव नदी गेमन पुल में दो कार चालक लापरवाही से कार चला रहे थे और स्टन्ट दिखाते हुए कार की खिड़की से बहार निकल कर सेलफी ले रहे थे जिसके वीडियो मिलने से बाद में पुलिस ने कारवाई की है और स्टन्ट कर रहे दोनों यूवकों को पुलिस ने पकड़ लिया है और न्याइक रिमांट पर भेज दिया है दिनांग 16.03.2023 के रातरी करीबन 12 बजे चांपा में बेरियर चौक है वहां से हस्देव नदी पूल के और एक कार अल्ट्रोज और एक क्रेटा के चालक क्रमसह दूर्गेस पटेल और कमलेस लठारे द्वारा लपरवाही पूर्वक उतावले पंसे और उपेक्छा इस्टंट कर रहे थे और उसमें सेलफी भी ले रहे थे सूचना पर से थाना चांपा में धारा 289 भादवी के तहत मामला पंजी बद्द किया गया और दोनों कार को जब्त कर लिया गया है जगदलपुर के टाउन हॉल में आयुजित शिविर में समस्त मितानिन दीदियों को बस्तर से तमाकू और विबिन प्रकार के नशीली वस्तुओं से मुक्त कराने के लिए प्रेरित किया जा रहा है जिसमें मुख्य भूमिका, जिले के कलेक्टर, चंदन कुमार और अन्य प्रशासनिक अधिकारी निभा रहे हैं तो मैं शिविर के मितानिन कारिकरताओं को तमाकू और अन्य नशीली पधार्तों से होने वाली हानियों और बिमारियों के विशे में जानकारी भी दी गई आज हमारा दो तरीके का कारेक्रम है एक तो हमारा है तमबाखु उत्पात निश्यत अभियान के आज शुरुवात की जारी है जो स्वास्तिवाग का बहुत ही महत्वपुर्णा कारेक्रम है और जिसमें हमारे स्वास्तिवाग के साथ में सारे नोडल जो विभाग है जिसे सम विभागों को संयुक्त रुप से इस कारक्रम को किया जाना है साथी भारत माता वायनी के तरफ से जो है नशामुक्ती अभियान जो हमारा चल रहा है बस्तर जिले में 140 समू का गठन हो चुका है जिसके तहट हमारी जो समू की महला हैं गाउं गाउं में ग्राम पंचायतों मे नशामुक्ती की एक बिड़ा उठाया है उन्होंने उनको जो है यहां पर सिखाया जाएगा कि उनको किस तरीके के साथ में काये करना है आगे बढ़ते हैं जगदलबुर्पे सरकार पर जंजाती विरोध होने का आरोप लगाते हुए सर्व आदिवासी समाज ने प्रदर्शन किया और आरक्षन को 32 प्रतिशत से घटा कर 20 प्रतिशत कर दिया जिससे लेकर आदिवासी समाज प्रदेश सरकार के खिलाफ आकरामक दिख रहे हैं तो महीं आदिवासीों के आरक्षन में कटोती को लेकर सर्व आदिवासी समाज ने सिरह सागर चोक में एक दिवसी धरना प्रतिशन कर आदिवासीों के आरक्षन को घटा कर 20 प्रतिशत कर करने को लेकर पदेश सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया है और अरक्षन को फिर से रद्ध कर दिया गया है जिससे आजिवाजी समाज को बहुत बड़ा नुपसान हो रहा है और गुपेश सरकार अपने राजदितिक रोटी सेखने के लिए जो शड़ेंटर कर रहा है आरक्षन को लेकर रोड में बुत्रेंगा और सरकार को चाहिए आज यह थार्ना प्रदर्शन संक्ट्र में द्वारा च्छतिजगड शासन का बक्षपात को व्योहार के करण की गया है 12 सेक्टमबर 2022 को इसके बाद आज के पूरे 6 मैना होगे जिसका कोई रहा कोई रास्ता च्छतिजगड शासन द्वारा ने निकाले गए और यह सुन्य हो गया है सब्योहर के लिए अब आप सभी को पता है कि जानकारी हो कि नया जो 2023-2024 का सेक्षणिक सस्त्र शुरू हो चुका है जिसमें हमारे जन्जाती समाज के बच्कों को सिक्षार्तियों को आरक्षण नहीं मिलने पर यह इस शक्षणिक सुविदा से भी वंचित रह जाएंगे इसलिए आज के धर्ना प्रदसन पूरे चतिजगड के सभी जिला मुक्षण में आवेजन की जा रही है आजाद भारत में पहली बार चतिजगड राज्य में ऐसा हो रहा है कि आदिवासी समझाई को उसका जो आरक्षण का हख है वो नहीं मिला वो फूई तरह से उपेश्की सरकार में खतम करतिया है जिससे आदिवासी समाज जो है जो जिनने सरकारी नवकरियों में जाने के लिए जो आरक्षण मुलता था वो बंद हो गया जिससे आदिवासी समाज बहुत जादा दुखी है और सासन से बांग करती है कि आदिवासीयों का जो आरक्षण वो देश के आजात होने के बाद स चौक में एक और कच्रे का अंबार लगा हुआ है तो दूसरी और भाजपाई सड़क पर उतर आएं बता दे कि पिछले एक महीने से जब से नगर निगम ने फर्मान जारी किया है कि सूखे और गीले कच्रे का विभाजन किया जाएगा तब से कच्रे का अंबार चौक चराहो ओपर दिख रहा है जिसके चलते वाडवासियों की स्थिती बेहत खराब है। जो पुरानी वेस्तास से दस्ताल पहले थी वो फिर से लागू हो गई है। जगदल्पुर स्टेशन से विशाखा पत्नम चलने वाली अधिकतर ट्रेन पांस दिनों तक बंद रहेगी। पता दे जग्दलपुर के मरीजों के लिए जीवन दाइनी माने जाने वाली एक मात्रे रेलवे लाइन में डबल लाइन के कारिके चलते विशाका पट्नम जाने वाली ट्रेन बंद रहेंगी तो वहीं सभी मरीजों के लिए विशाका पट्नम एक ही माध्यम है लेकिन माल गा या अपनी मांगों को लेकर दरदर की ठोकरे खा रहे हैं और अपनी आये में बढ़ोतरी की मांग कर रहे हैं जिसके लिए उन्होंने 64 डिवसी ये बैठक आयोजीत की जिसमें उन्हें 36 गड़िये वाड़िज एवं उद्योग मंतरी कवासी लखमा से आसवाशन मिला था कि व पत्र मुख्यमंत्री जी को देया जा चुका है और रसोयों को 300 रुपए की आय में व्रद्धी का असवाशन दिया गया है जो कि अभी तक नहीं हुआ हमलंग सर अभी तो 24 तारीक तक हमलंग का निर्ने लिये हैं अगर 24 तारीक के अंदर अगर मुख्यमंत्री जी हमारे लिए कुछ अच्छा सुझाव नहीं भेजेंगे तो यह आगे कारिणनेती फिर चालू होगा सर हमको चाहे रखना चाहे तो रख सके और निकालना कोई बात नहीं हम लंग दूसरा कारिया में लगेंगे एक तरफ बीज़पूर में बारिश के साथ ओले गिरे तो वही जिले में खरीदी केंद्र में रखा धान भीग गया और कहीं इलाकों में जलभराव की स्थिती बन गई मौसम विभार के मुताबिक गुरुवार को जिले में 29.5 mm बारिश रिकॉर्ड की गई है इस दौरान ओले भी गिरे हैं वही नगरपाली का शेत्र में सफाई की पोल भी खुल गई साथ ही नालिया जाम होने से कहीं इलाकों में जलभराव भी हो गया है बीजापूर में जमकर बादल बर से इस दौरान ओले भी गिरे तुम्हें बारिश के चलते खरीदी केंद्र में रखा हुआ दान भी गया और कश्मीर की वादियों का मौसम 36 गड़ के चरामा में दिखने लगा तो वही लोगों ने मौसम का खूप लुथव भी उठाया लेकिन आवागमन में भारी परिशानी भी देखने को मिली बलोदा में हनुमान चाप सिक्का का लालच दिखाकर 6 लाक रुपए की ठगी करने वाले तीन साल से फरार आरोपी को पलिस ने गिरफतार कर लिया है बता दे कि आरोपी कोरोना काल के बाद राएपुर में छुपकर रह रहा था गावाने पर मुखबिर की सूचना से आरोपी की घेरा बंदी कर पकड़ लिया गया वही अब आरोपी के खिलाफ कारवाई शुरू हो गई है दूसरी खबर अंबिकापुर में पत्नी के विवात करने पर पत्नी ने कुलहाडी से अहमला कर पती को घायल कर दिया पूरा मामला सितापुर थाना शेत्र के जाम रोड़ी पर्सा पारा का है जहां एक व्यक्ती को उसकी ही पत्नी ने कुलहाडी से मार कर बुरी तरह से घायल कर दिया जिसका इलाज सीतापुर सामुद्दाइक स्वास केंदर में चल रहा है, मामले में पुलिस जांच कर रही है अम्बिकापुर के बतौली थाना शेत्र में पती ने पत्नी की हत्या कर दी और आरोपी पती को पुलिस ने गिरफतार कर लिया जानकारी के मताबिक काम करने के दोरान पती की पत्नी से बहस होने लगी जिसके बाद विवाद इतना बढ़ गया कि घर में रखे धारदार हतियार से पती ने पत्नी पर तावर तोड हमला कर दिया जिससे पत्नी की मौके पर मौत हो गई, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और आरोपी पती को पुलिस ने गरफतार कर जेल भेज दिया है पत्नी प्यासो भाई की चरित्र संक्या पर टंग्या से संगा तक चोटे कारिद कर हत्या कर दी, जिस पर धाना बतोली में अपरात क्रमांग पैतिस अबलिक दो हजारतेईस धारत तिनसो दो पंजीवत किया गया और आरोपी को अभी पकड़ लिया गया और उसे नयाईकप र अकलतरा में लंबे समय से फरार वरंटीयो की धर पकड़ के लिए लगातार अभिहान चलाया जा रहा है, जिसके तहत फरार साथ स्थाई और साथ गिरफतार वरंटीयो को अकलतरा पुलिस ने गिरफतार कर लिया है 36 गड़ की खबरों में बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी नमस्कार इतना है की अनीवीज नमस्कार